Hello everyone, hello to and welcome to the Harsh trading. Harsh trading में आप सब लोगों का स्वागत है। देखिए, हम कल मार्केट यानी कि मंडे मार्केट में क्या बाइंग करेंगे, कॉल या पुट, उसके बारे में ही डिसाइड करेंगे। एंड आज मंडे की मार्केट में थोड़ा सा एनालिसिस लगाएंगे कि मार्केट में हम कैसा यहाँ पे कॉल या पुट कैसे बाइंग कर सकते हैं और कौन सा रेजिस्टेंस और कौन सा सपोर्ट रहेगा, उसके बारे में सारी बातें आपको यहीं पे पूरे वीडियो में एंड तक देखिएगा, आपको सारी वहीं पे डिटेल्स मिलेगी। ठीक है, तो पहले देख लीजिए, ये जो था हमारा छः नवंबर का यानी कि फ्राइडे वाला मार्केट का टोटली 100 पॉइंट में ही मार्केट ने घुमाया था। Forty two thousand sorry forty three thousand two eighty से 43,400 के बीच में ही मार्केट ने टोटली घुमाया था। मैंने उसके बारे में आप सबको हमारे लाइव स्ट्रीम में भी बताया था कि मार्केट टोटली एक साइडवेज ही घूम रहा है, आप लोग प्लीज़ शांत हो जाइएगा। मार्केट को थोड़ा ऊपर की साइड यानी कि 400 के अबाव में ब्रेक करने के बाद ही आप एंट्री कीजिएगा। ठीक है, देखो 400 यहाँ पे जस्ट टच करके नीचे ही आ गया था। ठीक है, यही मार्केट घुमा रहा था और यही से इसीलिए हमने कोई ट्रेड नहीं की और बाद में शांत हो गए। अगर मंडे को मार्केट इसी जोन, दोनों जोन के बीच में ओपनिंग देगा और आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट पे भी आप यहाँ पे देखेंगे इम्पैक्ट हो रहा है। ग्लोबल मार्केट में जो यूएस मार्केट है उसका इम्पैक्ट आप देखिए टोटली पॉजिटिव है। तो हम यहाँ पे ज़्यादा अभी पॉजिटिव साइड पे ही बात करेंगे क्योंकि अच्छे मार्केट पॉजिटिव डायरेक्शन पकड़े हुए हैं। ठीक है, यहाँ पे फिर यहाँ पे देखिए गिफ्ट निफ्टी है वो भी पॉजिटिव है और सारे एशियन मार्केट है पॉजिटिव साइड पे, तो हम ज़्यादा यहाँ पे पॉजिटिव साइड पे ही देखेंगे। ठीक है, तो पहले देखिए forty four forty three thousand four hundred के आसपास या फिर इस बीच में कहीं पे भी मार्केट ओपनिंग करता है एंड then first candle या फिर सेकंड कैंडल या फिर कोई भी कैंडल, अगर फर्स्ट कैंडल जो भी इसके ऊपर निकलती है और क्लोजिंग देती है 43,400 के अबाव में, 440 के बिलो में यहाँ पे कहीं पे क्लोजिंग देती है और 440 को जैसे ही ब्रेक करती है तब यहाँ पे आंख बंद करके कूद जाइएगा और टारगेट आपके लिए यहाँ पे क्लियरली रहेगा 43,555 के आसपास, 560 के आसपास का ये टारगेट रहेगा। जो पिछली बार का हमारा जो सपोर्ट लेवल था वो ही अभी रेजिस्टेंस का काम करेगा। ठीक है, यहाँ पे आप देख लीजिए क्लियरली यही रेजिस्टेंस का काम करेगा अभी, और उसके ऊपर जैसे निकलता है तो 722 यहाँ पे वापस से टारगेट हमारे लिए क्रिएट होगा। तो ये हमने कॉल साइड के लिए बात कर दी। अगर डाउन साइड की ओर मार्केट आती है तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, थोड़ा शांत रह जाओ क्योंकि मार्केट है वो डाउन साइड की ओर अभी थोड़ा ट्रेंड है वो कम पकड़ेगी और जब तक मार्केट में कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं आएगी तब तक मार्केट है वो सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस के आसपास जाके घुमाती रहेगी या फिर सपोर्ट्स पे जैसे आएगी उसे छू के तुरंत ऊपर की ओर निकलना स्टार्ट करेगी। आप यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी देख सकते हो, ये दोनों देखो जैसे ही सपोर्ट्स के पास आ रही है मार्केट एकदम से बाउंस बैक ले रही है, वापस सपोर्ट से बाउंस बैक, वापस सपोर्ट बाउंस बैक, वापस सपोर्ट बाउंस बैक। यहाँ पे भी देखिए वापस ऊपर की ओर, यहीं पे आखिर में सपोर्ट्स के पास ही क्लोजिंग कर ली।
तो अगर मार्केट डाउन साइड की ओर जाना स्टार्ट करता है, यानी कि 43,200 के बिलो आना स्टार्ट करता है, तो हमारे लिए थोड़ा सा ना थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा, सारे के सारे ट्रेड्स हमारे लिए रिस्की बनते जाएंगे, क्योंकि हम नीचे की ओर ना बहुत सारे रेजिस्टेंस सपोर्ट हमारे पास होंगे। एक हंड्रेड के पास ये वाला होगा सपोर्ट और उसके नीचे आएंगे तो ये वाला एक सपोर्ट हो जाएगा, यानी कि 960 से 43,000 के बीच वाला ये जोन हमारे लिए सपोर्ट हो जाएगा। यानी कि करीबन करीबन आपको 50-60 पॉइंट पे एक सपोर्ट रेजिस्टेंस देखने को ज़रूर मिलेगा। बट बिग सपोर्ट हमारे लिए रहेगा वो होगा 42,800। अगर जब तक मार्केट 42,800 के अबाव सस्टेन करता है ना, तब तक मार्केट में नेगेटिव न्यूज़ या फिर नेगेटिव मार्केट होने का, वन वे मोमेंटम होने का चांस डाउन साइड की ओर बहुत ही कम रहेगा, ठीक है। और आपके कोई और क्वेश्चंस हो तो प्लीज़ यहाँ पे मुझे मेंशन कर दीजिए, मैं आपके लिए यहाँ पे लेवल्स है वो मेंशन कर लेता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे लेवल्स है मेरे कॉपी कर लीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहेगी। तो ये लेवल्स है थाउजेंड, ठीक है। फिर नीचे आएंगे तो ये 800 तो है ही हमारे लिए, और डाउन साइड की ओर 42,600, ठीक है। ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट रहेगा, यही मार्केट मेरे लिए इम्पोर्टेंट है, यही मैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फॉलो करूंगा मार्केट को MONDAY के दिन भी। And thank you so much guys, अच्छा लगा वीडियो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैंने छोटी सी जानकारी आप लोगों के साथ पहुंचाई है, अच्छी लगी हो तो please like share and comment करना मत भूलिएगा। और फ्री TELEGRAM चैनल का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में एंड पिन कमेंट सेक्शन में ज़रूर से देखने को मिल जाएगा, आप लोग जाके जल्दी से ज्वाइन कर सकते हो। ऊपर की ओर मार्केट निकलती है तो हाई क्वान्टिटी से एंट्री कीजिए। Thank you so much guys, bye bye, take care. मिलते हैं Monday market live session. Bye bye bye.